आज हमारे पास एक दस साथा का बच्चा आया हुआ है ठीक है na? इसको डाक्टर ने डाग्जोस करके दिया हुआ है कि इसको डिप्थेरिया है हम लोग आज इसको चीक करेंगे ठीक है न? 10-year-boy Provisional diagnosis of डिप्थेरिया डिप्थेरिया हम लोग को इसको चेक करना है तो वड़ वड़ चेक करेंगे दिप्थेरिया is an acute bacterial infection caused by gram-polytic bacillac coidobacterium diphtheria the infection is characterized by local inflammation of the epithelial surface formation of membrane and toxemia हम लोग बस एटियोलोजी पहले देख रहे है क्या इसके एटियोलोजी को एक factors match कर रही है the secretion and disturbances from the infected person or carrier are the main source of infection asymptomatic individual harboring the infection in the respiratory tract are the chief reservoir of the infection the infection is transmitted by contact or via droplet of secretion ठीका तो contact है कोई हम लोग ने ये चेक्किया contact है कोई तो पताचान नहीं कोई से भी contact में नहीं है ठीका ड्रॉपलेट अफिक्रेशन से भी नहीं इसके मतलब the portal of entry is commonly the respiratory tract and commonly the conjunctiva or skin would may serve as portal of entry the period of infectivity persists till the virulent bacilli are present in the lesion which is around 2-4 week the incubation period of the disease is 2-5 days तो कोई भी ऐसा contact में नहीं था 2-5 दिन हो तक कोई भी ऐसा contact में नहीं था 2-5 दिन हो तक अब इस बच्चे में clinical features चेक कर रहे है clinical features को चेक कर रहे है the onset is generally acute with fever क्या इस बच्चे fever है बिलकुल कितना fever है 38.6 degree centigrade 38.6 degree centigrade फिर malayas क्या इस patient में malayas है नहीं, notable नहीं है इसमें and headache क्या इस बच्चे को headache होती रहती है नहीं, इस बच्चों के headache भी नहीं होती रहती है the child has a toxic look क्या इस बच्चे में toxic look है नहीं इस बच्चे में toxic look भी हम लोग को नहीं मिल रहा है ठीक है नेक्स हम लोग क्या चेकर रहे हैं नेक्स बोला जा रहे हैं एक मिनिट क्या यह बच्चा पीच में कभी भी शौक में चला गया था नहीं बच्चे में शौक कभी कोई हिस्ट्री नहीं है ठीक है ना फिर दे लोकल मैनिफेस्जरेंड डिपेंड अन्ड साइट आफ इंवर्ग्मेंट नेजल चिप्थेरिया ठीक है ना इस इस क्याक्टराइज सेरो सेंग्वीनस डिस्चार्ज फ्रम नोस तो सीरो सेंग्वीनस डिस्चार्ज फ्रम नोस फ्रम नोस के इस प्रिजिए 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 नहीं यह प्रिजिए नहीं है यह प्रिजिए नहीं है यह प्रिजिए नहीं है यह प्रिजिए नहीं है यह प्रिजिए नही पिर क्या बोड है? फॉशियल दिपते विया के लिए दिर इस रेटनेशन स्वेलिंग ओवर द फॉशियल पिलर्स फॉशियल पिलर्स जो कि मुझ के अंदर देखा गया हुआ है विदिन माउथ विदिन माउथ यह बच्चे का एपसेंट है यह बच्चे में नहीं है इस बच्चे में और माफल्ड वाइस के इस बच्चे में नहीं लिए के विदिन मिल रही है निक्स के देख रहे हैं मेंब्रेन ओवर दे लेंग रिसल्ट इन बरासी कॉफ एपसेंट इन फॉश बच्चे का हो थोष बासी कॉफ दॉश एपसेंट है नहीं अभी तब दो दो देवलपनी वा रिश्वार्ण स्वाइश बिकम्स लेबर्ड यह भी इस बचे प्रिजेंट है लेबाद और नॉइसी रेस्पिरेटरी एफ़र्ट इंक्रीस्ट रेस्पिरेटरी एफ़र्ट के इस बचे प्रिजेंट है इस बचे प्रिजेंट है यूज अब्सक्राइब इस बचे प्रिजेंट है तो अभी तक हम लोगों को क्या कि प्रिजेंट मिला फीबर है इसका लवाब ब्रासी कफ प्रिजेंट है लेवर और नॉइज रिस्पिरेटरी एफ़र्ट है और एक्सेसरी मच्छों के यूज भी हो रहा है अगल कर रहे है बच्चा थिक्ए ना कॉम्प्लिकेशन्स अब लोग कॉम्प्लिकेशन्स चिक करने वाले हैं कॉम्प्लिकेश आख यू चार्वरण का रुयुक्या का इंपृ और धाय ना कॉम्प्लिकेशन económ枝 किया क्या चेक करें सबसे पहले करें चिघ्ञटर सबसे पहला होती है Mayocarditis Myocarditis जो होती है Second Week पे Second Week पे तो हम लोग ने पूछना भूली गए तह被वर कितने दिनों से है इस बचे को है पांच दिनों से पांच दिनों से ठीक है ना तो Mayocarditis के ने प्रब्लम होने ही नहीं चीए क्योंकि इस बच्चे में नहीं है फिर वह नहीं है फिर बिन नहीं है लिचिंग्ट मैं회 नहीं थो बाँ से स्थिब्स्टिया यह इस बच्चे में नहीं है फिर टैकी काडिया और ब्रेडी काडिया इसलिए हम लोग हर्ट रेट पता करेंगे और हर्ट रेट इस बच्चे का 104 है 104 है तीका न तो टेकी काडिया ब्रेडी काडिया अनलोग ऐसे बढ़ बढ़ बोल नहीं सकते नहीं इस बढ़ बंदे में टेकी या ब्रेडी काडिया नहीं है फिर extra systol extra systol जब चेकिये थे ये भी इस बचे मौज़ूद नहीं था फिर 3D Pulse 3D पल्स यह भी इस बच्चे मौजुद नहीं था फिर मफल्ड हर्ट साउंड मफल्ड हर्ट साउंड यह भी इस बच्चे प्रिजिन नहीं था सिर्फ डिस्निया था इसी वह लोग मापकाड डाइटिस को रूल आउट कर रहे हैं आउट चेछ करेंगे नियॉरोजाइं कोम्टिकेशन के लिए था ला जीकल विए कोम्टिकेशन नियॉरोजाइंचा क्या बा मटकेशन सब्सके हैं दिन है निजल रीगरजी टेशन यह वी दी इस जाम ép में नहीं है इसी परो भुत्ते है प्ली प्ली साथ 25 हमान के यह था था Ocular Palsy in Third Week ठीक है न, Third Week पे Ocular Palsy होती है इसी वसे यह इस बच्चे में नहीं मिल रही है यह भी इस बच्चे में नहीं मिल रही है Next तो क्या चेक करें Loss of Accomodation Manifested by Visual Blurring and Inability to Read तो Visual Blurring इस बच्चे में नहीं है Inability to Read Inability to Read यह भी इस बच्चे में नहीं है इसी वाइसे इस बच्चे में loss of accommodation नहीं है loss of accommodation नहीं हो रखा हुआ है next generalized polyneuritis next आप लोग है चेक है generalized polyneuritis जो कि होते हैं आपकी third to sixth week पे third to sixth week पे यह भी इस बच्चे में नहीं मिल रही है ठीक है न फिर हम लोग चेकर रहे है renal complication अब लोग ने चेक किया renal complication ठीक है न उसमें क्या बोले जा रहे है oliguria oliguria यह इस बच्चे में नहीं है and proteinuria proteinuria यह भी इस बच्चे में नहीं है तो इससे वाइस हमारा diagnosis अब क्या बना हमारा diagnosis बन गया 10-year-old boy 10-year-old boy presenting with presenting with fever of 38.6 degree centigrade for 5 days wanna take another, for 5 days with zero sanguineous discharge from nose with zero sanguineous discharge from nose with brassy cuff with brassy cuff with labored and noisy respiration labored and noisy respiration with increased respiratory effort with use of accessory accessory respiratory muscles respiratory muscles probably a case of laryngotracheal diphtheria diphtheria without complications without complications of myocarditis myocarditis neurological complications neurological complications and v-sub and renal complications and renal complications इनमें से कोई भी चीज़ इसमें नहीं है differential diagnosis क्या क्या बने इस प्रेशन का differential diagnosis है CRUPE number one CRUPE number two acute epiglottitis number two acute apiglottitis तेका ना number three laryngotracheobronchitis laryngotracheobronchitis number four retro pharyngeal abscess retro pharyngeal abscess and number five peritoncillar abscess peritoncillar abscess and number six bronchoneumonia bronchoneumonia pneumonia इस patient का management कैसे करेंगे इस patient का management कैसे करेंगे इससे पहले मैंने एक चीज़ लिएना बूल गया हूँ bacteriological report में diptheria diptheria confirm कर दिया गया हूँ है लेकिन culture report evitated था culture report evitated था अब management में हम लोग क्या क्या कर रहे है सबसे पहले हम लोग anti-toxin दे रहे है anti-diptheria toxin anti-diptheria toxin और यह हम लोग दे रहे 80,000 to 1,20,000 units 80,000 to 1,20,000 units दूसरा हम लोग दे रहे है protein penicillin protein penicillin कितना? एक मिएट 2,00,000 2,00,000 unit intramuscular 12 hourly 12 hourly ठीकन अंटिल दे पेशन कें स्वालो ठीकन अफर for 2 days for 2 days followed by followed by oral penicillin oral penicillin ठीकन कितना? top 125 mg QID दिन में 4 बार 125 mg QID for 14 days for 14 days ठीकना? इसका लब हम लोग ने और क्या बोला था? इस पेशन को हम लोग ने कडाया था बेड रेस्ट बेड रेस्ट for 2 to 3 weeks for 2 to 3 weeks ठीकना? और साथ ही साथ हम लोग ने और क्या अडवाइस दिया? अडवाइस में हम लोग ने या बोला isolate the patient isolate the patient for 5 days for 5 days ठीकना? and chemoprophylaxis chemoprophylaxis add up of erythromycin erythromycin 500 mg 500 mg for 7 days advised advised to family members to family members उन लोग ने लिया की ने लिया यह अब लोग ने बता सकते हैं ठीक है ना? and immunization ठीक है ना? आज के लिए इतना ही हम लोग ने अच्छली इतना ही करके रखे हुए ती special में thank you